हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. तो बेटा मैं हूं अंजनी कुमार, आपका मैथ एजुकेटर, मैथ मेंटर। तो बेटा आज हम करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का डिस्कशन। तो बेटा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ही यूजफुल होते हैं, यानी कि अगर आप हम बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं, वो CBSE board हो, यूपी बोर्ड हो, कोई भी बोर्ड हो, अगर हम बोर्ड की तैयारी कर रहे होते हैं तो उसमें से 70 से 80% जो आपका जो पेपर होता है वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आधारित होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे बेस्ड होता है। तो मतलब अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा डाले तो ये मैं आप कह सकते हो कि आप अच्छा स्कोर कर सकते हो बाकी सभी बच्चों से जिन्होंने पीवाईक्यू पे फोकस नहीं किया है, और कम समय में आप ज़्यादा आपकी स्टडी अच्छी होगी। ठीक है, तो बेटा चलो इसी क्रम में हम लोग चलते हैं, करते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो जिसमें से देखो पहला क्वेश्चन जो है आपका ये दिख रहा है। पहला क्वेश्चन बेटा क्या है, if cot theta equal upon seven upon eight then evaluate a one plus sine theta into one minus sine theta upon one plus cos theta into one minus cos theta. अब ये क्वेश्चन जो है बेटा कई बार पूछा गया, 2018 में है, 2016 में है, 2020 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत रिपीट होते हैं, ऐसे क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड होते हैं, यही क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। तो भाई बच्चे अक्सर पूछते हैं कि सर ये बताइए कि मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ से करूँ। तो बेटा उसके लिए मैं आपको एक बुक सजेस्ट करने वाला हूं आज। तो बेटा वो जो बुक है वो ये है आपकी ओसवाल गुरुकुल करके एक बुक है, ठीक है, ओसवाल गुरुकुल। ये इस बुक में सीबीएसई के लास्ट टेन ईयर के सॉल्व्ड पेपर हैं, यानी कि आपको इस बुक में डिटेल्ड सोल्यूशन के साथ सभी क्वेश्चन मिलेंगे जो पिछले जो ईयर्स में वो पूछे गए, ठीक है। तो ये बुक है गुरुकुल ओसवाल, बहुत ही यूजफुल बुक होने वाली है और ये क्वेश्चन भी मैं इसी से लेके आया हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा, जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे अवेलेबल है, विद सोल्यूशन अवेलेबल है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक आपके लिए होने वाली है। तो चलिए देखते हैं भाई इसका सोल्यूशन कैसे होता है, एक बार करके देखते हैं। तो करना क्या है भाई, यहाँ पे देखो है क्या कि ये क्वेश्चन है, दिया गया है कॉट थीटा बराबर सेवन बाई एट, ठीक है। तो चलो सॉल्व करते हैं। तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे सोल्यूशन टेकिंग LHS, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड यानी कि ये वाला लेने पर दायां पक्ष, सॉरी बायां पक्ष, तो हमने क्या किया यहाँ पे इसको ले लेते हैं, ये आपका हो जाता है one plus sine theta bracket one minus sine theta, ठीक है, upon one plus cos theta into one minus cos theta, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है। अब हमें करना क्या है बेटा कि अगर हम ये दो आपको दिख रहा होगा कि ये a plus B और a minus B के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो हम इनका आपस में मल्टीप्लाई करा दें। तो मल्टीप्लाई कराने पर हमें बेटा ये मिल जाएगा one minus sine square theta upon one minus cos square theta, क्योंकि a square minus b square हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से बेटा हमारी जो तीसरी स्टेप आएगी वो हमारी होगी one minus sine square theta को हम लोग बेटा लिख सकते हैं क्या, कॉस स्क्वायर थीटा, और one minus cos square theta को बेटा लिख सकते हैं हम साइन स्क्वायर थीटा। क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे पास एक इनइक्वालिटी सॉरी आइडेंटिटी है, सर्वसमिका है, जिसे हम लोग जानते हैं क्या कि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है वन। ठीक है, ये हमारे पास एक आइडेंटिटी है जिसे हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज के रूप में जानते हैं। जो तीन आइडेंटिटीज हमारे पास जो मेन है उनमें से एक ये है जहां पे हमने इसका यूज करके ये कर लिया। अब हमें बेटा आगे जो मिल जाता है वो क्या मिलता है, ये आपको मिल गया cos square theta upon sine square theta. ठीक है, तो इसे हम लोग बेटा इस तरह से लिख सकते हैं। ये आपका क्या हो जाएगा बेटा, ये आपका हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा के। क्यों हो जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं कि भैया जो कॉस थीटा होता है, ठीक है, क्या होता है कॉस थीटा जो आपका होता है, cos theta upon sine theta है, वो आपका होता है कॉट थीटा के बराबर। ठीक है, कॉट थीटा के बराबर। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। और ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको यहाँ पे कॉट थीटा का वैल्यू दिया गया है, वो है आपका सेवन बाई एट। तो यहाँ पे बस वैल्यू रख देते हैं, क्या आपका आ जाएगा सेवन अपॉन एट का होल स्क्वायर, जो कि आपका हो जाएगा forty nine upon sixty four. तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे इस जो आपको ये आपका एक्सप्रेशन दिया गया है उसका वैल्यू क्या होगा, forty nine upon sixty four इसका वैल्यू होगा। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ये क्वेश्चन देखो पूछा किस तरह से जाता है। अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो इस पर आधारित चार तरह के क्वेश्चन और बन सकते हैं। वो क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं कि भाई यहाँ पे कॉट थीटा है तो यहाँ पे टेन थीटा दिया जा सकता है। अगर टेन थीटा दिया जाएगा तो भी आपको इस तरह से दिया जाएगा। दूसरा और चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे क्या कर सकते हैं, प्लस माइनस की जगह ऊपर साइन कॉस कर सकते हैं या साइन चेंज कर सकते हैं। मतलब कुछ इस तरह से थोड़ा सा चेंज, थोड़ा थोड़ा चेंज करके चार तो पांच तरह के क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। लेकिन अगर आपने ये क्वेश्चन लगा लिया तो आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि इस तरह के क्वेश्चन कैसे करने हैं, तो आप वो चारों तरीके के क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर पाओगे। तो बोर्ड में सिर्फ इतना ही चेंज होता है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज होगा और नया क्वेश्चन बना देंगे। ठीक है, सिमिलरली अगर हम बात करें तो एक और क्वेश्चन है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये भी ट्रिग्नोमेट्री का ही है, कह रहा कि proof that one plus sine A upon one minus cos A बराबर सेक ए प्लस टेन ए। ये सीबीएसई में बेटा पूछा गया है। ठीक है, सीबीएसई में कई बार पूछा गया है, तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, हमें ये प्रूफ करना है। तो हमें यहाँ पे क्या कर सकते हैं इसमें, ठीक है, चलो तो यहाँ पे बेटा हम लोग करते हैं इसका सोल्यूशन। यहाँ पे भी हम लोग लेते हैं टेकिंग एल एच एस। ठीक है, जब हमने L H S, L H S यहाँ पे एल एच एस, ये R H S, L H S लेने पर हमें यहाँ पे मिलता है under root one plus sine A upon one minus sine A. ठीक है, तो यहाँ पे बेटा क्या करना है कि अगर हम यहाँ पे दोनों में ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करा दें one plus sine A upon one minus sine A, ठीक है, ये करा दिया, तो हमें अगली स्टेप जो मिलेगी वो क्या मिल जाएगी, अगर इन दोनों का गुणा होगा तो ऊपर हो जाएगा बेटा one plus sine A का होल स्क्वायर, ठीक है, दोनों गुणा है अपॉन ये आपका ए माइनस बी और ए प्लस बी है, ये आपका हो जाएगा वन माइनस साइन स्क्वायर, ठीक है। और अभी आपने देखा कि वन माइनस साइन स्क्वायर बेटा क्या होता है, वन माइनस साइन स्क्वायर होता है, ये आपका आ जाएगा one upon sine A upon ये आपका आ जाएगा कॉस ए, ठीक है। क्यों आ जाएगा? क्योंकि भैया one minus sine square A बराबर होता है कॉस स्क्वायर ए के, ठीक है। तो cos square A under root हटेगा तो कॉस ए हो जाएगा, वन प्लस साइन ए का वन प्लस साइन ए हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं इसको one plus sine A upon cos A, ठीक है, जिसे हम अलग अलग लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं one upon cos A plus sine A upon cos A. आप लोग जानते ही हो क्या होता है, ये आपका आ जाएगा सेक ए, ठीक है, ये आपका बराबर आ जाएगा सॉरी सेक ए, और आ, उसके बाद बेटा आपका ये हो जाएगा प्लस में साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन ए होता है, ठीक है। तो ये आपका देखो प्रूव हो चुका है बराबर आर एच एस, तो हैंस प्रूव्ड, ठीक है। तो ये इस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब ये भी क्वेश्चन जो है ना, इसमें थोड़ा थोड़ा चेंज करके कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं और वो पूछे भी गए हैं। जैसे कि यहाँ पे क्या होता है, साइन की जगह कॉस कर देंगे ऊपर नीचे, ठीक है, साइन की जगह कॉस अगर कर देंगे तो यहाँ पे शायद कॉस और कॉट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो उसी तरह से कुछ थोड़ा सा चेंज करके ये क्वेश्चन नए नए बनते रहते हैं। अगर आपने इस तरह का एक भी क्वेश्चन कर लिया तो समझ जाइए कि आपने बोर्ड में इस तरह के क्वेश्चन कर पाओगे, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कहीं कहीं आपको पूरे कंप्लीट क्वेश्चन नहीं मिल पाते, कहीं क्वेश्चन मिलते हैं तो सोल्यूशन नहीं मिलते हैं। तो उसके लिए मैंने आपको एक बुक सजेस्ट करी है जो कि है ओसवाल गुरुकुल। अब आप लोग कहोगे कि सर इस बुक को हम परचेज कहाँ पे करें, तो इसके लिए आपको मैंने मेरे इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है परचेज लिंक का, तो उस लिंक पे जा करके आप ये बुक परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ मतलब कि कोई आपके पास स्टेशनरी की बुक स्टॉल में अगर नहीं अवेलेबल है तो आप उस लिंक के थ्रू इस बुक को परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो इसी क्रम में और भी आगे क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन ये है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में मैं हिंट दे देता हूँ। हिंट बेटा क्या होगी यहाँ पे, इन दोनों का मल्टीप्लाई 21 आएगा और 21 के अगर हम फैक्टर करें तो उनमें सेवन प्लस थ्री यानी टेन बन जाएगा। तो टेन एक्स को हम बेटा दो पार्ट में तोड़ लेते हैं, seven x plus three x, इसको कहते हैं फैक्टराइजेशन मेथड। तो फैक्टराइजेशन मेथड की हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। बहुत आसान सा क्वेश्चन है और कई बार इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो रूट देख के कुछ बच्चे तो डर जाते हैं जिनका मैथ का बेसिक कमजोर है, ठीक है, लेकिन डरने की बात नहीं है। अगर इस तरह के क्वेश्चन अगर आप कर लोगे तो इस तरह के क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से हो जाएंगे। इसको आप तीन मेथड से कर सकते हो, बाय कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड भी यूज कर सकते हो और क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला का भी आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो बिल्कुल आपको मैंने बता दिया है कि जो मैंने ये क्वेश्चन किए हैं वो कहाँ से कराए हैं, तो इसका सोल्यूशन आप उस बुक में भी अवेलेबल है, आप वहाँ से भी ढूंढ सकते हो अगर आपको नहीं पता है। बाकी मैंने हिंट दे दी है, तो जिन बच्चों को आ गया है वो इस क्वेश्चन को कमेंट जरूर करें। ठीक है बेटा, चलो तो हम लोग मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care.